नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों में 17 मई से 4 जून तक गर्मी की छुट्टी। Jharkhand के सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में पहले टर्म की परीक्षा 2 से 15 मई के बीच होगी। यह परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी, जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की हाल ही में हुई बैठक में इस पर निर्णय लिया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को दो सप्ताह ही ग्रीष्मावकाश मिलेगा। स्कूलों के वार्षिक कैलेंडर के अनुसार 17 मई से 4 जून तक ग्रीष्म अवकाश होना है। बैठक की कार्यवाही आवश्यक कार्रवाई के लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को भेजे गए हैं। बता दें, शिक्षा सचिव राजेश शर्मा की अध्यक्षता में हुई उक्त समीक्षा बैठक में यह बात सामने आई कि अधिसंख्य जिलों में स्कूलों के पुस्तकालय के लिए पुस्तक क्रय नहीं किए गए हैं, न ही मानव संसाधन बहाल हुए हैं। Jharkhand में एक बार फिर लू कहर बरपाएगी। 25 अप्रैल से 28 अप्रैल तक राज्य के Ranchi, पलामू, गढ़वा, चतरा, Kodarma, गिरिडीह समेत अन्य जिलों में कहीं कहीं लू चलने का पूर्वानुमान है। इस दौरान मौसम शुष्क रहेगा और आसमान मुख्यतः साफ रहने की भी संभावना है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार Jharkhand के विभिन्न जिलों में अगले दो दिनों में दो से चार डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ सकता है। 25 अप्रैल से 28 अप्रैल तक राज्य के विभिन्न जिलों में लू चल सकती है। इसे लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। कोरोना की चौथी लहर को देखते हुए स्कूलों में प्रार्थना पर रोक। स्कूलों में शिक्षकों, महिला, रसोई एवं अन्य कर्मियों को दोनों डोज का टीका लेना अनिवार्य हो गया है। साथ ही प्रार्थना व सामूहिक सांस्कृतिक कार्यक्रम पर रोक बरकरार रहेगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र लिखकर कोरोना प्रोटोकॉल का सभी स्कूलों में सख्ती से पालन कराने को कहा है। सचिव ने अपने आदेश में कहा है कि देश के कुछ राज्यों में कोरोना संक्रमण दर में वृद्धि देखी जा रही है। ऐसे में राज्य में स्कूलों में कोरोना संक्रमण से बचाव जरूरी है। पूर्व में स्कूलों के खोले जाने के समय कोरोना से बचाव को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए थे, जिसका सख्ती से अनुपालन होना चाहिए। रघुवर दास आज फिर करेंगे बड़ा धमाका। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास आज एक बार फिर एक बड़ा धमाका करने जा रहे हैं। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन पर खदान लीज लेने के दस्तावेजों सबूतों के साथ संगीन आरोप लगाने के बाद फिर से उन पर कुछ नया खुलासा करेंगे। ऐसी संभावना है कि इस बार वे मुख्यमंत्री को लेकर एक और सनसनीखेज मामला मीडिया के सामने लेकर आएंगे। भाजपा प्रदेश मुख्यालय में रघुवर दास ने दोपहर बारह बजकर तीस मिनट पर प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है। सियासी गलियारे में रघुवर के नए पैतरे को लेकर अटकलों का बाजार गर्म है।
पंचायत चुनाव में किसी कैंडिडेट का रद्द नहीं होगा नामांकन। राज्य में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत दाखिल हो रहे नामांकन पत्रों की जांच निर्वाची पदाधिकारी ही करेंगे। बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग ने नामांकन पत्रों की जांच को एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया बताते हुए न्याय के उच्च मापदंडों को अपनाते हुए नामांकन पत्रों की जांच करने को कहा है। इसमें पूरी निष्ठा एवं निष्पक्षता बरतने के निर्देश देते हुए निर्वाची पदाधिकारियों को सख्त रूप से कहा गया है कि इस बात की कदापि अनुमति नहीं दी जाती है कि कोई व्यक्ति या कोई राजनीतिक दल निर्वाची पदाधिकारियों के कार्यों में हस्तक्षेप करे तथा हस्तक्षेप से नामांकन पत्रों की जांच प्रभावित हो। आयोग ने कहा है कि यह आवश्यक नहीं कि नामांकन पत्रों की जांच के समय कोई उम्मीदवार या उसका कोई प्रतिनिधि उपस्थित ही रहे, केवल उनकी अनुपस्थिति के कारण संबंधित उम्मीदवार का नामांकन पत्र अस्वीकार नहीं होगा। डीएवी स्कूलों में निकला बम्पर वैकेंसी। क्षेत्रीय कार्यालय DAV public school Orissa zone एक ने डीएवी में सत्र 2022-23 के लिए भविष्य की रिक्तियों के लिए भर्ती के लिए विभिन्न ग्रेड और विषयों में शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक कर्मचारियों के पद के लिए पात्र उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। अपेक्षित योग्यता और आयु मानदंड रखने वाले उम्मीदवार 22 अप्रैल से 12 मई तक वांछित पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि 12 मई शाम पाँच बजे तक है। बता दें, चयनित उम्मीदवारों को रिक्तियों के आधार पर उड़ीसा जोन वन के किसी भी डीएवी पब्लिक स्कूल में तैनात किया जाएगा। Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र चुनाव बाद राज्य में जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को लेकर पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय विधेयक Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र में दोबारा लाया जाएगा। पंचायत चुनाव के तुरंत बाद इस विशेष सत्र के बुलाने की तैयारी है। यह सत्र एक दिन का होगा, जिसमें स्कूली एवं उच्च शिक्षा के कई विषयों पर चर्चा भी होगी। बता दें, राज्यपाल रमेश बैस ने दो माह पूर्व ही पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय विधेयक को आपत्तियों के साथ राज्य सरकार को लौटा दिया है। Jharkhand में बच्चों के स्कूल ड्रेस में बड़ा घोटाला। हजारीबाग जिले के प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों में पढ़ने वाले कक्षा एक व दो के चालीस हजार छात्रों के लिए पोशाक खरीदी भी नहीं की गई और इस मद में आए एक पॉइंट छः जीरो करोड़ रुपए के बिल सरकारी ऐप पीएफएमएस पर अपलोड कर दिया गया है। बिना पोशाक खरीदे फर्जी बिल अपलोड कर देने का मामला मार्च लूट के तहत अंजाम दिया गया। इस खेल का साक्ष्य सरकार के पीएफएमएस ऐप पर देखा जा सकता है, जहां चौदह सौ बहत्तर विद्यालयों के सचिव सह प्रभारी प्रधानाध्यापकों ने उपयोगिता प्रमाण पत्र सहित बिल अपलोड कर पोशाक खरीद दिखा पैसे खर्च कर देने की पुष्टि की है।
मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति योजना के लिए 30 तक करें आवेदन। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना के तहत पाँच हजार छात्रों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके लिए छात्रों को परीक्षा देनी होगी। परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन देने की अंतिम तिथि 30 अप्रैल निर्धारित की गई है। बता दें, परीक्षा जैक लेगा। चयनित अभ्यर्थी को बारह हजार रुपये सालाना छात्रवृत्ति दी जाएगी। आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले छात्र इसमें शामिल हो सकते हैं। परीक्षा के लिए आवेदन ऑनलाइन भरे जाएंगे। छात्र स्कूलों से संपर्क कर विशेष जानकारी ले सकते हैं। Jharkhand के किसानों को मिलेगी साइकिल, ई रिक्शा। किसानों को साइकिल व ई रिक्शा देगी Jharkhand सरकार। बता दें, कृषि विभाग के अधीन संचालित उद्यान निदेशालय किसानों को फल सब्जी के प्रोसेसिंग व रख रखाव के लिए छोटे छोटे उपकरण देगी। पहली बार उद्यान निदेशालय किसानों के लिए post harvest and preservation infrastructure विकास योजना शुरू की है। इसके लिए वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में ग्यारह करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था। बता दें, राशि निकालकर पीएल खाते में रखी गई है। यह योजना चालू वित्तीय वर्ष में चलाई जाएगी। किसानों को साइकिल, ई रिक्शा व छोटे छोटे कोल्ड स्टोरेज भी दिए जाएंगे। इसका लाभ ई नेम से संबंधित किसानों को ही दिया जाएगा। बता दें, इस स्कीम के तहत राज्य के 300 ग्रामीण बाजार में 10-10 किसानों को साइकिल दी जाएगी। एक साइकिल की कीमत पाँच हजार रुपये होगी। धन्यवाद।